सबसे पहले आपको आधार की ऑफिशियल साइट पर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर यहाँ पर दर्ज कर देने हैं और उसके बाद में कैप्चा कोड फिलअप कर देने हैं। तो आपको अपने जो बारह संख्या के आधार नंबर है वो यहाँ पर लगाने हैं। उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको कम्प्लीटली इसमें फिलअप कर देना है। अगर आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो भी आप इसमें आप ये जो पीवीसी कार्ड है वो आप मंगवा सकते हैं। तो आप यहाँ पर नंबर लगाएंगे, अगर आपके रजिस्टर्ड नहीं है तो भी आप लगा सकते हैं, अगर रजिस्टर्ड है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। मतलब कि अगर आपका आधार कार्ड खो गया, सिर्फ आपके पास कोई फ़ोटोकॉपी है, तो भी आप इस मेथड की सहायता से अपना जो नया आधार कार्ड है वो आप मंगवा सकते हैं। नंबर लगाने के बाद आपके मोबाइल पर आपको एक ओ टी पी प्राप्त होगा, वो ओ टी पी आपको इसमें दर्ज करना है। जैसे आप ये ओ टी पी दर्ज करेंगे उसके बाद में टर्म्स एंड कंडीशन का ऑप्शन आएगा, वो वाला आपको राइट कर देना है और जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो आपको एक्सेप्ट कर लेनी है। तो इसमें आपके नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप पेमेंट दे रहे हैं तो आपका जो काम है वो कम्प्लीटली हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखें तो हमारे जो ओ टी पी है वो हमें प्राप्त हो चुके हैं, वो हम यहाँ पर लगा देंगे और उसके बाद में हम वापस से इसमें आ जाएंगे।
जैसे ही आप अपने ओ टी पी यहाँ पर लगाते हैं उसके बाद में आप सबमिट कर देंगे। सबमिट के बाद आपसे पचास रुपये का पेमेंट मांगा जाएगा। इसमें आपको इस बॉक्स को चेकआउट करना है, मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। उसके बाद में आप अपना जो पेमेंट है वो आप किसी भी तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर सभी ऑप्शन मिल जाएंगे, यू पी आई के जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है, वॉलेट का सब ऑप्शन है, तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। इसमें आपको सब कुछ ऑप्शन कम्प्लीटली मिल जाएंगे। तो हम फ़ोनपे से इसमें जो पेमेंट है वो कर देते हैं। यहाँ पर हमारी यू पी I D लगाते हैं, इसे वेरीफाई करेंगे और उसके बाद में जो रिक्वेस्ट है प्रोसीड कर देंगे। उसके बाद में हमारे मोबाइल पर एक रिक्वेस्ट आएगी पचास रुपये की, वो हमें एक्सेप्ट करनी है, पचास रुपये का पेमेंट करना है। जैसे आपका पेमेंट कंफर्म होगा आपके सामने इसका एक रसीद निकल जाएगी जिसमें कि बताया जाएगा, आपका एक नंबर दिया जाएगा, वो नंबर आपको संभाल के रखना है ताकि अगर आपका जो आधार कार्ड है वो अगर नहीं आता है तो आप उस नंबर की सहायता से उसकी ट्रैकिंग कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड भरना है और उसके बाद में आपको रिसिप्ट डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखें तो हमने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। कई बार जैसे रिसिप्ट नहीं निकल पाती तो हमें जो एस आर एन नंबर है वो ज़रूरत होती है, तो हमने स्क्रीनशॉट पहले ही ले लिया है। तो यहाँ पर हम डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट में करेंगे और यहाँ पर हमारी जो रिसिप्ट है वो हमें मिल चुकी है। ये आप चाहे तो कस्टमर को भी प्रिंट करके दे सकते हैं और भविष्य में अगर आपका आधार कार्ड नहीं आता है तो आप इससे ट्रैकिंग कर सकते हैं।